आज हम लोग Chicken भुना मसाला बनाएँगे। मैंने कढ़ाई को गर्म होने के लिए डाल दिया है, उसमें 100 ग्राम सरसों का तेल डाला है। इधर हम लोग एक पोटी लहसुन और एक इंच अदरक और दो हरी मिर्च को अच्छे से, अब अच्छे से इसको कूट लेंगे। तेल भी गर्म हो चुका है। अब इसमें दो चितपात, दो रेड मिर्च को डाल करके इसमें प्याज हम लोग डाल के भूनेंगे। प्याज मैंने 700 ग्राम रफली ही काटा है। अब इसे अच्छे से चला चला के हम लोग भून लेंगे। मैंने एक के जी Chicken लिया है और मसाला है turmeric powder, red red chilli powder और सब्जी मसाला। अब Chicken को डाल के इसमें प्याज मेरा भुन गया था, Chicken को डाल के इसमें अच्छे से चला के इसमें हम लोग डेढ़ टीस्पून नमक डालेंगे और फिर इसको ढक देंगे अच्छे से चला के। अब इसको पाँच मिनट हो गया। अब इसको देखिए, इसमें पानी भी थोड़ा थोड़ा छोड़ा है। अब इसमें हम लोग अदरक और लहसुन और हरी मिर्च को जो मैंने बारीक से कूटा था उसे इसमें डाल के अच्छे से चला लेंगे। चारों तरफ से इसको अच्छे से मिला लेंगे। फिर इसको ढक करके पाँच मिनट तक इसको पकाएंगे। देखिए पाँच मिनट हो गया, कितना सारा पानी छोड़ दिया। अब इसमें जो मैंने मसाला रखा था, एक टीस्पून मिर्च और एक टीस्पून हल्दी पाउडर और एक बड़ा टीस्पून मैंने सब्जी मसाला और धनिया पत्ता के डंठल हैं। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे। इसमें पानी नहीं डालेंगे क्योंकि हम लोग बिना पानी के ही बनाएंगे Chicken को, इसीलिए Chicken के पानी में अच्छे से मसाला को भूनेंगे। देखिए अब फिर इसको हम लोग अच्छे से चला करके इसको ढक देंगे। अब पाँच छः मिनट हो चुके हैं, फिर इसको हम लोग चलाएंगे। देखिए कितना अच्छे से मसाला के साथ जब Chicken भुजाता है तो रस पूरा उसके अंदर चला जाता है। आप जब खाएंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। अब इसमें हम लोग थोड़ा सा आधा पैकेट हम लोग chicken masala डालेंगे।
वो जो पाउच होता है chicken masala का, वो उससे ज़्यादा हम लोग chicken masala का यूज़ नहीं करेंगे। मैंने जो सब्ज़ी मसाला दिया है उसमें आधा टीस्पून black pepper है और एक टीस्पून जीरा है और एक टीस्पून उसमें धनिया पाउडर है। देखिए अब इसके ढक्कन को हटा करके अच्छे से चला लेंगे इसको और इसमें हम लोग Garam Masala डालेंगे। Garam Masala भी हम लोग घर में ही तैयार करते हैं। सब्जी मसाला, Garam Masala सारा घर में ही तैयार किया हुआ है। अब इसको हम लोग चला लेंगे अच्छे से। चला करके इसको फिर पाँच मिनट के लिए हम लोग अच्छे से ढक के रख देंगे। Chicken बनाने में आपको तीस मिनट लग जाएगा बनाने में। अभी मेरा Chicken तैयार हो गया, इसको हम लोग बंद करेंगे। अब देखिए इसको हम लोग प्लेटिंग करेंगे। एक छोटी सी कढ़ाई में इसके डाल करके प्याज को थोड़ा सा मैंने डाल दिया है, थोड़ा हनिया, धनिया पत्ता डाल दिया है। और इस तरह से आप इसको रोटी चावल जिसके साथ खाना चाहें खाइए, इस तरह से बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है।